नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत ज़बरदस्त होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों बात करने वाला हूं आज की बहुत ही महत्वपूर्ण खबरों को लेकर और अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। देखिए भैया, सबसे पहली जो खबर है वो है उत्तर प्रदेश पुलिस को लेकर। जी हां दोस्तों, यूपी पुलिस में एक और दरोगा भर्ती आपको बहुत जल्द देखने को मिलने वाली है और इसमें आपको बता दूं जो पदों की संख्या होगी वो 3000 के आसपास रह सकती है और उम्मीद करते हैं 1 से 2 महीने के अंदर आपको विज्ञापन देखने को इसका मिल जाएगा। तो अगर आप उत्तर प्रदेश पुलिस में सब इंस्पेक्टर बनने का सपना देखते हैं तो अपने सपने को सजोए रखें और उसके लिए लगातार मेहनत करते रहें, ठीक है, क्योंकि ये विज्ञापन जो है आपको फरवरी में देखने को मिल जाना चाहिए, ठीक है। तो दरोगा बनने वाले, अगर आपको देखिए, बहुत सारे छात्र ऐसे थे जिसका 9500 वाली दरोगा भर्ती में नहीं हो पाया था, कुछ नंबर से रह गए थे और कुछ जो नॉर्मलाइजेशन होता है उसमें रह गए थे। तो अगर आप वहां रह चुके हैं तो आप यहां ट्राई करिए और पूरा जी जान लगाइए और अपने सपने को सफल कीजिए। दोस्तों अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के आपके UPSSSC के एएसओ के रिजल्ट को लेकर। तो देखिए, एएसओ के परिणाम को लेकर छात्रों ने बहुत संघर्ष किया, बहुत मेहनत की, खूब धरने किए, लेकिन अभी तक इसका हल नहीं निकला है। बाकी पॉजिटिव बात दोस्तों ये है कि इसका जो हल है वो लगभग लगभग निकल चुका है, इस पर मीटिंग भी हो चुकी है, बस केवल इसका रिजल्ट अब UPSSSC को बना के जारी करना है और कुछ नहीं है, ठीक है। इस भर्ती पर सारी प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और उम्मीद करते हैं आपको इसी महीने में जनवरी के लास्ट में एएसओ का अंतिम परिणाम देखने को मिल जाएगा, ठीक है। मिल जाना चाहिए, ये नहीं बोल रहा मैं, मैं कह रहा हूं मिल जाएगा, इससे अधिक लेट नहीं होगा, क्योंकि इसमें जो देरी होनी थी वो हो चुकी है, इस पर जो मीटिंग होनी थी वो भी हो चुकी है और अब इसका जो है परिणाम वो है वो जारी करना है। और एएसओ वालों बिल्कुल तैयार रहिए, आपके अब इंतज़ार का जो समय है वो ख़त्म हो चुका है और इस महीने के लास्ट में आपको खुशखबरी मिल जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं वन दरोगा भर्ती के फिजिकल को लेकर। इसको लेकर छात्रों के बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं। देखिए, वन दरोगा भर्ती का जो फिजिकल है इसको लेकर आपको ऑफिशियल नोटिस इसी महीने में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसी महीने में किसी भी समय आपको जो है इसका जो ऑफिशियल नोटिस है फिजिकल का वो देखने को मिल जाएगा और उम्मीद करिए कि फरवरी में आपका फिजिकल लग सकता है।
हालांकि इसको लेकर छात्र बार-बार ये कहते हैं, सर आपने पहले नवंबर कहा, फिर दिसंबर कहा, जनवरी कहा, फरवरी कहा। देखिए ऐसा होता है, जो जानकारी मिलती है वो दी जाती है। यू अब मैं करने वाला तो मैं थोड़ी हूँ, करने वाला UPSSSC है और UPSSSC के बड़े अधिकारी हैं, करना तो उनको है। मेरे पास केवल न्यूज़ आती है जो मैं आपको देता हूँ, ठीक है। अब न्यूज़ मिली है कि फरवरी में आपका जो फिजिकल है वो कंडक्ट करा लिया जाएगा, ठीक है। तो आप रेडी रहिए, ये भर्ती अब आपकी ज़्यादा लेट नहीं होगी। वन दरोगा वालों बी रेडी। दोस्तों बात कर लेते हैं लोअर पीसीएस के विज्ञापन को लेकर। तो लोअर पीसीएस में अगर आप अधिकारी बनने का सपना देख रहे हैं तो उस सपने को लगातार बनाए रखें और उसके लिए लगातार संघर्षशील रहें, क्योंकि ये भर्ती का विज्ञापन आपको जल्द देखने को मिलेगा। पैट 2023 का परिणाम जारी होने के तुरंत बाद पहला या दूसरा विज्ञापन लोअर पीसीएस का होगा, ये बात बिल्कुल कंफर्म है। और पदों की संख्या 700 प्लस होगी और उम्मीद करिए कि इसी महीने में पैट का परिणाम जारी हो जाएगा, जो जानकारी मिली है, और उसके बाद जो है आपका विज्ञापन आने भी शुरू हो जाएंगे फरवरी मार्च से, ठीक है। तो पहला दूसरा विज्ञापन लोअर पीसीएस का होगा। पदों की संख्या बहुत ज़बरदस्त है, सप्लाई इंस्पेक्टर के पद हैं, मार्केटिंग इंस्पेक्टर के पद हैं, ईओ के यानी कि एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अधिशासी अधिकारी के 250 प्लस पद हैं। तो भैया धमाकेदार भर्ती है, जी जान लगा दीजिए और एक बार में विस्फोट कर दीजिए अपने सिलेक्शन का, ठीक है। अब भैया बात कर लेते हैं जेई और मंडी के परिणाम को लेकर। तो जेई और मंडी इन दोनों का जो फाइनल रिजल्ट है ये भी आपको आने वाले 30 से 35 दिनों के अंदर देखने को मिल जाएगा। यानी कि एएसओ का अंतिम परिणाम, जेई का अंतिम परिणाम और मंडी का अंतिम परिणाम, ये तीनों के तीनों फाइनल रिजल्ट आपको मिल जाएंगे 30 से 35 दिनों के अंदर देखने के लिए, ठीक है। तो जो आपने वेट करना था कर लिया और आपका जो है अब इंतजार का अंत होने की तरफ है। तो प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए और भैया ख्याल रखिए अपना भी और अपने परिवार वालों का भी, जिससे आपने जो संघर्ष किया है उसका आपके अंदर कुछ ना कुछ दुख जरूर होगा कि आपने 4 साल, 5 साल, 6 साल तक इन भर्तियों का वेट किया, तो अब उस वेट का अंत होने वाला है, अब आपके अंदर प्रसन्नता आ जानी चाहिए, ठीक है। तो जेई वालों, मंडी वालों और एएसओ वालों, अंतिम परिणाम के लिए आपकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। बात कर लेते हैं दोस्तों जेई और एजीटीए के विज्ञापन को लेकर। तो भैया UPSSSC के जो अगले विज्ञापन होंगे वो जेई के होंगे, जेई का होगा और आपका एजीटीए का होगा, जो आपको 20 से पहले पहले देखने को मिल जाएगा, 20 जनवरी के पहले पहले, ठीक है। तो जो भी छात्र जेई और एजीटीए के विज्ञापन का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, आपका इंतजार बहुत जल्द समाप्ति की तरफ है।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं वीडियो 2018 के री एग्जाम को लेकर, और इसमें जो मुख्य पॉइंट है कि किस शिफ्ट को भयंकर फायदा होने वाला है। देखिए, ये बात मैं शुरू से बोलता हुआ आ रहा हूं, जब से ये परीक्षा हुई है तब से, और आज भी मैं ये बात बोल रहा हूं कि किस शिफ्ट को सबसे तगड़ा फायदा इस भर्ती में होगा। मैंने आपको ये बताया था कि जो नॉर्मलाइजेशन होता है वो मुख्य रूप से दो चीज़ों पर निर्भर करता है। एक तो आपका होता है पेपर का लेवल, ठीक है, एक आपका होता है कि आपकी शिफ्ट में जो बच्चे बैठे हैं ना, जो बच्चे बैठे हैं उनका लेवल क्या है। तो आपको बता दूं, जो आपकी सेकंड शिफ्ट है इसमें भैया बच्चे जो बैठे हैं उनका लेवल बहुत, मतलब जो आपके अधिक तैयारी वाले बच्चे हैं वो इस शिफ्ट में भी कम बैठे हैं और इस शिफ्ट का पेपर भी ज़बरदस्त है। दोनों ही बात इस शिफ्ट को फ़ायदा कर रही है। और ख़ासकर बात करूं तो 26 की सेकंड शिफ्ट की, ठीक है, 26 सेकंड शिफ्ट में दोनों ही बातें हैं जो इन शिफ्ट वाले बच्चों के पक्ष में जा रही हैं। एक तो पेपर का लेवल चारों शिफ्ट में सबसे तगड़ा है और दूसरा इस शिफ्ट में जो हाई फाई बच्चे हैं उनकी संख्या भी कम है और शिफ्ट की तुलना में। सबसे तगड़े जो हाई फाई बच्चे बैठे हैं वो 26 की पहली शिफ्ट में बैठे हैं और इनका पेपर भी थोड़ा आसान है और लेवल भी बच्चों का काफ़ी हाई है। तो दोनों ही बातें इस शिफ्ट के विपक्ष में जा रही हैं और दोनों ही बातें 26 सेकंड शिफ्ट के पक्ष में जा रही हैं। तो सबसे बड़ा जो फ़ायदा मिल सकता है वो 26 की सेकंड पाली को मिल सकता है और उसके बाद जो फ़ायदा मिलेगा सबसे अधिक वो मिलेगा 27 की सेकंड पाली को, ठीक है। तो इन शिफ्ट वाले बच्चों बिल्कुल तैयार रहिए, आपको धमाकेदार नंबर आपके बढ़ेंगे नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया में, ये बात पक्की है, कोई रोक नहीं सकता, ठीक है। बाकी जो पहली शिफ्ट है उनको थोड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है और सबसे अधिक जो नुकसान उठ-, उठाना पड़ सकता है वो आपकी 26 की पहली शिफ्ट हो सकती है, ठीक है। तो ये हो गई आज की वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।